So good morning everyone, I welcome you all to one year जो आपका the Hindu का रिवीजन हम लोग कर रहे हैं प्रीलिम्स 2021 के लिए, ठीक है। तो ये सेशन जो है टेंथ क्लास है, ऑलरेडी हमने नौ क्लासेस कर ली हैं, लगभग 95 plus topics, prelims specific topics हम लोगों ने कवर किया है। आज भी हम लोग 10 टू 12 टॉपिक्स को कवर करेंगे। सो, ये जो टाइमिंग रहती है मंडे टू फ्राइडे आपका क्लास रहेगा, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे। तो विल ट्राई कि जितना ज़्यादा टॉपिक्स हैं वो कवर हो पाएँ, जितने से ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स हैं इस सीरीज़ के अंदर वो आपके कवर हो सके। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. IAS exam की तैयारी कर रहा है, Unacademy से नहीं जुड़े जरूर से जुड़े। इंडिया के top educators से आप लाइव पढ़ सकते हैं। अभी कई सारे ग्रेट बेनिफिट्स हैं। Use the code S P L I V E, S P L I V E. तो नीचे आपका जैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिला दिया गया है Unacademy का, उसमें आप जाएंगे, कोड यूज़ कर सकते हैं S P L I V और कई बेनिफिट्स आप अवेल कर सकते हैं। जैसे बुकलेट्स हैं वो भी आपको मिलेंगी जिसमें अलग अलग सब्जेक्ट्स का पूरा कंटेंट है, उसको आप पढ़ सकते हैं। लाइव सेशंस होंगे, टेस्ट सीरीज़ है, सब कुछ एक कॉम्प्रहेंसिव पैकेज के अंदर इंक्लूडेड है। तो आपको अलग से करने का कुछ ज़रूरत नहीं है। तो जब आप वन ईयर या टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो सारे एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज आप अवेल कर सकते हैं। आइकॉनिक Subscription लेते हैं तो इसमें आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगा। जितने भी बैच कोर्सेज आते हैं टॉप एजुकेटर्स के द्वारा वो सब आप एक्सेस कर सकते हैं। सो, ये जो ऑप्शनल कोर्सेस हैं वो ऑप्शनल ऑप्शनल से रिलेटेड जो कोर्सेस हैं वो भी आप अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे जीएस प्लस ऑप्शनल कंबाइंड जो कॉम्बो है वो भी आप ले सकते हैं, कॉम्बो जो सब्सक्रिप्शन है वो भी आप ले सकते हैं। तो बहुत ही ग्रेट बेनिफिट्स है। You can use this code that is S P L I V E, S P L I V और आप ज्वाइन कर सकते हैं। सो, यहाँ पे पहला टॉपिक देखते हैं ई पी सी ए, ठीक है। First is E P C A. So when you talk about E P C A, अगर देखा जाए तो इसका जो एम है, है ना, तो यहाँ पे ई पी सी ए का क्या मतलब है, environment pollution prevention and control authority, ठीक है, environment pollution prevention and control authority, E P C A जिसे हम कहते हैं। तो जो स्टबल बर्निंग कंटिन्यूस बेसिस पे हो रहा था और उस वजह से उस वजह से जो दिल्ली का जो रीजन है वहाँ पे पॉल्यूशन इंक्रीज हो रहा था, तो उस उस कंटेक्स्ट में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस पर कुछ पॉइंट्स रखे थे। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव है इसका क्या है, प्रोटेक्टिंग और इम्प्रूविंग एनवायरनमेंट की क्वालिटी को इम्प्रूव करना और एनवायरनमेंट पॉल्यूशन को कंट्रोल करना, किस रीजन में, सिर्फ नेशनल कैपिटल रीजन में, मतलब एनसीआर रीजन में। तो आपको ध्यान में रखना ऑल ओवर इंडिया नहीं, सिर्फ एनसीआर रीजन में। सो, कई सारे जो एनवायरनमेंट रिलेटेड इश्यूज हैं उसको देखने का काम ईपीसीए का रहता है, बट आपका एनसीआर रीजन में। सो, ये सुप्रीम कोर्ट मैंडेट बॉडी है और इसका एम भी क्या है, एयर पॉल्यूशन को टैकल करना इन एनसीआर रीजन। नोटिफाइड किया गया था 1998 अंडर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। तो देखो ईपीसीए इसके बारे में आपको ये फैक्ट्स याद रखने हैं। एनसीआर रीजन नोटिफाई कब किया गया था, किस एक्ट के तहत किया गया था, 1986 का एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा अंडर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। फिर है ट्वेंटियथ अमेंडमेंट बिल। अब देखो इसके प्रोविजंस तो नहीं करना है, लेकिन श्रीलंकन गवर्नमेंट के कंटेक्स्ट में आपको याद रखना है ट्वेंटियथ अमेंडमेंट बिल आया है। तो लेटेस्ट जैसे कई जो अमेंडमेंट बिल आपके हमेशा से न्यूज़ रहते न्यूज़ में रहते हैं, एक तो थर्टीन्थ है, फिर आपका नाइनटीन्थ है और फिर ट्वेंटियथ है। तो यहाँ पे नाइनटीन्थ अमेंडमेंट जो आपका बिल था उसने जो पावर है आ, मतलब एक आ, ऐसा अरेंजमेंट रखने की कोशिश की जिसमें आ, जो डिस्क्रिशनरी पावर है प्रेसिडेंट का उसको रिड्यूस किया जाए। ट्वेंटियथ अमेंडमेंट उसको फिर से इंक्रीज़ कर रहा है क्योंकि जो रिजीम हो चेंज हुई, गोटाबाया राजपक्सा और महेंद्र राजपक्सा पावर में आपके आए हैं इस वजह से। तो बस आपको ये ध्यान रखना किस कंट्री के कंटेक्स्ट में, तो वो दैट इज़ रिलेटेड विथ आपका जो किससे रिलेटेड है, they are related with the Sri Lanka. Next है bacteria behind deaths of 330 Botswana elephant. तो ओखावांगो डेल्टा अगर आपको याद हो, ओखावांगो डेल्टा, तो ओखावांगो डेल्टा वो कहाँ पे था, बोट्सवाना में है। और वहाँ पे उसके आसपास के रीजन में, उसके जो आसपास का जो इलाका है वहाँ पे कई सारे जो एलिफेंट्स उन वो मर गए थे, ठीक है। तो वो क्यों मर गए थे, उसमें पहले कहा गया पोचिंग है, इस तरीके के रीजंस आपके दिए गए थे। तो यहाँ पे कहा गया कि जो टॉक्सिन है वाटर के अंदर जो जहर था, टॉक्सिक था, ठीक है, जो कि एक साइनोबैक्टीरिया मतलब ये जो एक एल्गी है उसके द्वारा प्रोड्यूस किया गया था, उस वजह से एलिफेंट्स की आपकी डेथ हुई थी। सो ये साइनोबैक्टीरिया की बात किया जाए तो ये माइक्रो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स हैं, वाटर में आपके पाए जाते हैं, सॉइल में पाए जाते हैं और ये टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं, जहर सा प्रोड्यूस करते हैं। और ये कहा गया है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो ऐसे जो साइनोबैक्टीरिया हैं उनका जो स्प्रेड है वो तेज़ी से वो तेज़ी से आपका इंक्रीज़ हुआ है। तो अब इसमें भी ये भी प्रश्न आया है कि सिर्फ ये जो टॉक्सिन है वो सिर्फ एलिफेंट के लिए ही क्यों है। तो कई बार क्या होता है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है वो भी उन पर नाम ना आए तो कई बार कई रीजंस देते हैं, लेकिन फिर भी इस पर रिसर्च करने की ज़रूरत है। तो कहा ही गया कि जो साइनोबैक्टीरियल ब्लूम्स हैं, ठीक है, जैसे अट्ठारह हज़ार मैंने आपको कहा था एटीन थाउजेंड जो बर्ड्स हैं वो मरी थी, ठीक है, आ, वो मरी थी आपकी सांभर लेक, सांभर लेक के अराउंड, ठीक है, आई थिंक 2019 की बात है, ठीक है। तो उसके लिए जो टर्म मेंशन था वो था, क्या फैक्टर था उसके लिए, एवियन, आ, ये मैंने आपको बताया था आई थिंक एवियन ऑप्टुलिज्म ऐसा कुछ टर्म है, ठीक है, ऑप्टुलिज्म। तो ये क्या है कि एक बैक्टीरिया है उसकी वजह से मरे थे। तो अब यहाँ पे ये भी हो सकता है ओखावांगो डेल्टा है, वहाँ पे आसपास एलिफेंट मरे थे, तो उसके पीछे क्या रीजंस हो सकता है। तो जो ऑफिशियल रीजन है वो क्या है, साइनोबैक्टीरियल ब्लूम, मतलब जो ये बैक्टीरियल एल्गी इसका बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो जाना, ठीक है। और ये क्यों इतना तेज़ी से स्प्रेड होना है? Because of the climate change, ठीक है। क्लाइमेट चेंज की वजह से ऐसी कंडीशंस आ रही हैं जिसकी वजह से वो आपका तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है। फिर एक टर्म है, मैंने आपको बताया था मास स्ट्रैंडिंग। मास स्ट्रैंडिंग, ये टर्म याद रखो, मास स्ट्रैंडिंग, ठीक है। मास जो है स्ट्रैंडिंग, तो ये जो मास स्ट्रैंडिंग है वो क्या है वो आप याद रखना है। तो ये जैसे पिछले लेक्चर में भी मैंने डिस्कस किया था, ये वेल्स होती हैं वो आके कोस्टल एरिया में आके टकरा जाती हैं। अब इसमें कई सारे पॉइंट्स हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पहले की क्लास में। देखो ये मास स्ट्रैंडिंग है तो ये सब मर जाती हैं, ठीक है, एक के पीछे एक, एक के पीछे एक ऐसा डेथ हो जाती है, वो टकरा जाते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या है, एक फैक्टर इसमें है अकाउस्टिक पॉपुलेशन पॉल्यूशन, मतलब जो एक साउंड पॉल्यूशन होता है, जैसे ये इको लोकेशन पर बहुत वर्क करते हैं, तो यहाँ पे क्या है कि इतने तरीके की साउंड आती हैं कि वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि सुने कहाँ से और समझे कहाँ से। तो इतनी इसलिए आप कह सकते हैं अकाउस्टिक पॉल्यूशन एक रीज़न आपका बन जाता है। तो ये वेल है, डॉल्फिन्स हैं, पॉरपाइजेज हैं, ये they are also very curious by nature और these animals may have ventured a little too close, है ना। तो यहाँ पे uh, कई बार कई रीजंस इसके लिए रिस्पॉन्सिबल आपके रहते हैं। एकॉस्टिक पॉल्यूशन उनमें से एक रीज़न आपका बनता है। uh, इस वजह से uh, क्या होता है कि उनका जो नेविगेशन है वो अफेक्ट आपका uh, होता है, है ना, वो एक रीज़न आपका बन जाता है। और कई बार इंजरी है या कई फैक्टर्स हैं जो कि मास स्ट्रैंडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मास स्ट्रैंडिंग टर्म आपको बस याद रखना है कि जो बड़ी बड़ी फिशेज होती है जैसे वेल है, इनसे रिलेटेड है ये, कि वो एक किसी जगह पे एक साथ, जैसे कि एक रोड में कोई गाड़ी, एक गाड़ी का एक्सीडेंट हो उसके ऊपर दूसरी तीसरी दसवीं, मतलब इस टाइप का कई सिचुएशन आती है। उस प्रकार का एक फिश वेल है वो आ, उसकी डेथ हुई तो उस पर सब लाइन से टकरा के मर जाती है, क्योंकि वो एक को फॉलो करते हैं, एक लीडर होता है उसको उसको नेविगेशन के लिए फॉलो करते हैं। अब उसका मान लो बीमार हो या उसका जो भी एकॉस्टिक पॉल्यूशन की वजह से उसका जो नेविगेशनल है वो नहीं सही से कार कर पा रहा, तो कहीं से जाके टकराएगा तो सब जाके उसी से टकरा जाएंगे, ये है, ठीक है। India Denmark in strategic green alliance, तो अभी हाल में ही किस देश के साथ इंडिया ने स्ट्रेटजिक ग्रीन अलायंस साइन किया है? तो आपको याद रखना है ये इंडिया और डेनमार्क के बीच में ग्रीन स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप आपकी साइन की गई है, तो ये थोड़ा सा आप याद रखें। तो कई सारे एरियाज़ में इनका कोऑपरेशन, बस ये फैक्ट आप याद रखो कि किस कंट्री के साथ है। और कई एरियाज़ में हम एनवायरनमेंट, एनर्जी, एजुकेशन, बहुत सारे एरियाज़ में हम पार्टिसिपेट करेंगे। फिर हम मालाबार एक्सरसाइज, इसके बारे में तो आपने कई बार पढ़ा भी है। तो मालाबार एक्सरसाइज है तो इसमें किस कंट्री को इंक्लूड करने की बात चल रही है? ऑस्ट्रेलिया को इंक्लूड करने की बात चल रही है, ठीक है। जैसे इंडिया है, जापान है, यूएस है, ये तो रखते ही हैं। अब ऑस्ट्रेलिया को भी इंक्लूड किया जाए, ये भी आपका डिस्कशन हो रहा है ख़ास तौर से, ठीक है। तो ये खास ये जो रीज़न है, इस रीज़न पे ही ये मालाबार एक्सरसाइज होती है, कभी जापान के पास, कभी इंडियन ओशन रीजन में, ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा तो इस रीजन में आपका जो ये एक्सरसाइज है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी। अब देखो ये आप लोग याद रखो, ये जैसे वाटर बॉडी है, ठीक है, पर्शियन गल्फ है, ये गल्फ ऑफ ओमान है, याद रखो ये गल्फ ऑफ एडन है, ठीक है, या रेड सी है। अब जैसे अगर आपसे कोई पूछे कि जॉर्डन जॉर्डन जो देश है उस वो किस सी में ओपन होता है, तो असल में ये थोड़ा सा और आगे हो तो ये आपका रेड सी की तरफ ओपन होता है जॉर्डन की अगर आप बात करोगे, है ना। और ये सीरिया है, ये जॉर्डन है, ये इराक है, ईरान है, और ये इसराइल का एरिया है, लेबनान है यहाँ पे, ये मेडिटेरेनियन सी है। अब इधर और थोड़ा ऊपर जाओगे तो और भी कंट्रीज़ याद रखना है, जैसे यहाँ एजियन सी याद रखो, ग्रीस और टर्की को ऐसे अलग करता है। तो ये सब पॉइंट्स याद आपको रखना है। जब जैसे आइलैंड है, कोमोरस है, मॉरिशस है, मेडागास्कर है, इनके बारे में जैसे थोड़ा अरेंजमेंट इनका याद रखो। ये हमारा जैसे ये याद रखो सुमात्रा, जावा इसको, और कई माउंटेन्स हैं जो पहले हमने डिस्कस किए जिसमें वॉल्केनिक इरप्शन हुआ इंडोनेशिया के सुमात्रा रीजन में है, I think सीनाबॉग है उसमें से एक, तो वो वो भी आपको याद रखना चाहिए कहाँ पे ये आपका इस तरीके का जो विस्फोट है वो आपका हुआ है, वॉल्केनिक इरप्शन आपका हुआ है, तो ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट देखते हैं, मिन्स्क के ऊपर है, तो यहाँ पे ये कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ भी आप याद कर सकते हो। तो ये आपका ब्लैक सी है, ब्लैक सी याद रखो, सी ऑफ अजो है, सी ऑफ मरमरा है, ये सब आपको याद रखना है। और ख़ास तौर से कैश कैस्पियन सी के आसपास की कंट्रीज़ याद रखनी है, ये वाटर बॉडीज़ याद रखनी है, नॉर्थ सी याद रखना, बाल्टिक सी याद रखना, नॉर्थ सी याद रखना है, इन कंट्रीज़ को याद रखना है। जैसे ये अरेंजमेंट है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, फिनलैंड, स्वीडन, नॉर्वे, ऐसे कंट्रीज़ के नाम याद रख लो, ठीक है। तो अब ये कंट्रीज़ जैसे एस्टोनिया, लैटविया, लिथुआनिया, बेलारूस, ये कुछ कंट्रीज़ हैं, थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, है ना। इनके बेसिक जैसे कुछ याद रखो, जैसे सिरक्को है, विंड फ्लो, ये जो विंड है वो विंड आपकी सिरक्को है, मिस्ट्रल है, फोहन है, इस टाइप के। और आपकी जैसे एक और विंड क्या नाम है, रॉकीज़ माउंटेन पे जो चिनूक है, ठीक है, चिनूक आप याद रखो। तो ये को कैसी विंड है, मतलब हॉट है, कोल्ड है, किस टाइप की है, थोड़ा ये याद रखो। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो मैटर करती हैं, ठीक है, आपको एलिमिनेशन ट्रिक्स में हेल्प करेगी। अगर आप थोड़ा सा अच्छा सा पढ़ के जाओगे तो साठ question, sixty plus questions, sixty five plus questions आपके अंडर रहेंगे कि आप कर सकते हो। बाकी आ, मतलब थोड़े बहुत चांसेस लेके इतने तक आप रीच कर सकते हो, मतलब थोड़ा सा स्टडी पर निर्भर करता है किस तरीके से हम प्रोसीड करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, आ, ये एक है अभी हाल में investor state dispute settlement ISDS tribunal, ये इंडिया और नीदरलैंड के बीच जो बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन हुई थी, तो वहाँ पे जैसे एक टर्म आप याद रखो, इसको रीड करना, दैट इज़ रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन। देखो मैं कुछ टर्म्स आपको बता दूंगा और टाइम मिलेगा तो एक बार एक क्लास भी हम ले लेंगे। कुछ इकोनॉमिक टर्म आपको याद रखना है अच्छे से, ठीक है। जैसे इकोनॉमिक सर्वे में जो यूज़ होता है, जैसे crowding in, crowding in, crowding out, ये कंसेप्ट, ये टर्म यूज़ हुआ इकोनॉमिक सर्वे में, ये आप याद रखो, ठीक है। एक जैसे जी वी ए है ना, ग्रॉ ग्रॉस वैल्यू एडिशन और जीडीपी का रिलेशन याद रखो, ठीक है। एक याद रखो रिसेशनरी गैप, रिसेशनरी गैप याद रखना है आपको, ठीक है। डिफ डिफ्लेशनरी गैप क्या होता है याद रखना है। उसके बाद इन्फ्लेशनरी गैप, इसके बारे में आप याद रखो, इन्फ्लेशन, ये सब टर्म न्यूज़ में है, इकोनॉमिक सर्वे में भी यूज़ हुए हैं। और भी है, एक है सैलियंस बायस, ये इकोनॉमिक सर्वे में, में ये टर्म यूज़ हुआ है, ठीक है। एक होता है, ये है एक वो मतलब interest rate, interest rate growth rate differential, ऐसे कुछ है, interest rate and growth rate differential, ये टर्म याद रखना है कि negative interest rate growth rate differential का क्या इंडिया के लिए क्या रीज़न है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद बेसिक नेसेसिटी इंडेक्स आप याद रखो, basic necessity index, this is also very important. ये सब इकोनॉमिक सर्वे के टर्म्स हैं जो आपको याद रखना है। एक कोई क्लास होगी आप मुझे बताना तो मैं एक इस पूरी क्लास में ही ये कवर करा दूंगा, ठीक है। तो ये बेसिक नेसेसिटी इंडेक्स आप याद रखो। इसमें क्या होते हैं, पांच पिलर्स होते हैं, तो वो आपको पांच पिलर्स याद होने चाहिए कि वो पांच पिलर्स कौन है। खासतौर से बाकी सब तो बेसिक नेसेसिटी में आपको याद रहेगा। एक पांचवें पिलर में माइक्रो एनवायरनमेंट होता है, माइक्रो एनवायरनमेंट चौथा पिलर होता है ये माइक्रो एनवायरनमेंट, तो वो थोड़ा सा याद रखना। एक बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें प्रश्न आपका बन सकता है, वो है एक टर्म है रेगुलेटरी, लिख लो सारा, मतलब खुद से भी रीड कर लो, regulatory forbearance. Regulatory forbearance क्या होता है, ठीक है, तो ये मैं आपको थोड़ा ब्रीफ में बता देता हूँ, है ना। तो रेगुलेटरी फॉरबियरेंस ये याद रखो कि what is, what do you mean by regulatory forbearance. तो रेगुलेटरी फॉरबियरेंस या सैलियंस बायस का मतलब क्या होता है, तो रेगुलेटरी फॉरबियरेंस का मतलब होता है, मान लो आ, कोई जो जो भी रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, वो रेगुलेटरी बॉडीज़ अगर कुछ रेगुलेशंस लगाती हैं उसको कुछ समय के लिए रिलैक्स कर देती हैं। कंडीशंस ऐसी हो गई, मान लो बैंक्स हैं, पैंडमिक की वजह से क्या है, वो पैंडमिक की वजह से उन्होंने थोड़ा सा जो भी रिलैक्सेशन दिया है वो उसको थोड़ा रिलैक्स कर दिया, ठीक है, तो उसका फ़ायदा उठा लेते हैं कई लोग, है ना, उनको रहता है चलो उसको वो फिर अपना एसेट का गलत बता देंगे, इस टाइप से सारा रहता है। तो इसमें इकोनॉमिक सर्वे में कहा गया था कि रेगुलेटरी जो फॉरबियरेंस है ये लास्ट उस मेडिसिन है, मतलब लास्ट में देना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि कभी भी मतलब इसको करो क्योंकि फिर इसका फ़ायदा उठा लेते हैं। इसी तरीके से ये टर्म एक सैलियंस बायस, इसमें ये कहा गया कि ये कई स्टेप्स हम लेना चाहते हैं, कई जो स्टेप्स हम लेना चाहते हैं, लेकिन इमोशनल लेवल पे कई बार क्या होता है किसी के प्रति हम इंक्लाइंड होते हैं, तो इसलिए जो हमें डाइवर्सिफाइड स्टेप्स लेने चाहिए उसकी जगह हम उसकी तरफ इंक्लाइंड रहते हैं, तो वो स्टेप लेते हैं। इसको सैलियंसी बायस ऐसा कुछ हाईलाइटेड टर्म किया गया। एक आपका इंटरेस्ट रेट और ग्रोथ रेट डिफरेंशियल का मतलब, जैसे अगर एक टर्म यूज्ड है that is debt sustainability, debt sustainability. अब डेट सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या है कि जैसे आप उधारी मान लो सौ रुपये लेते हो, सौ रुपये में आपने दस परसेंट इंटरेस्ट रेट में लिया तो साल भर में आपको एक सौ दस रुपये लगेंगे। अब ये सौ रुपये लेके आपने कहीं पैसा लगा दिया, अब उसमें आपको जो ग्रोथ रेट आ रही है वो बीस परसेंट की आ रही है, ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट तो दस परसेंट है, अब आप जो मतलब दस रुपये मान लो आपको देना पड़ रहा है बट कमा आप बीस बीस रहे हो, तो ऐसे में ये क्यों, ये आपकी ये जो उधारी लेके आपने ग्रोथ रेट अचीव की है, मतलब जो खर्चा सही से करके, तो ऐसे में क्या है, डेट खराब नहीं है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं डेट सस्टेनेबिलिटी, ठीक है। ये टर्म याद रखो, कॉल्ड एज डेट सस्टेनेबिलिटी, और ये इंटरेस्ट और ग्रोथ रेट डिफरेंशियल इस पर आपका बेस्ड होता है, ठीक है। तो अगर इंटरेस्ट रेट हायर होगा तो वो सही नहीं है, है ना। इंडिया के कंटेक्स्ट में जो इंटरेस्ट रेट है वो लोअर है in comparison to the growth rate, ठीक है। ये ये टर्म, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। तो ऐसी चीज़ें जैसे बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी और इस टाइप की चीज़ें आपको थोड़ा सा ज़रूर से जो है वो पता होना चाहिए। That is again very important. अब देखो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन शब्द का मतलब होता है कि जैसे मान लो आ, सरकार ने क्या किया था कि इनकम टैक्स में चेंज करके और रेट्रोस्पेक्टिवली उसको जो इनकम कैलकुलेट करके टैक्स इम्पोज कर दिया, तो उसको अपोज किया था। वो जो भी उन्होंने वोडाफोन और इन्होंने जो भी अपना स्टेप्स लिए थे वो प्रेजेंट लॉ के अकॉर्डिंग किया था, बट रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन एक बड़ा इशू बन गया था। इसकी वजह से फिर आ, कहा गया कि देखो ये बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के खिलाफ है या आप हमारे इन्वेस्टर के खिलाफ कार्य कर रहे हो, और उसमें फिर उन्होंने अपोज किया था, ठीक है। फिर एक एक टर्म है ग्लोबल कॉमन, ठीक, ग्लोबल कॉमन शब्द है, इसका मतलब क्या होता है, shared resources that can not be managed with national jurisdiction. तो यहाँ पे जैसे ग्रीन हाउस मतलब जो ये जो पैंडमिक है, इस पैंडमिक की वजह से ये जो टर्म है आ, आप कह सकते हो ग्लोबल कॉमन काफ़ी न्यूज़ में, तो spread of zoonotic diseases, Covid one nine, green house gas emission, biodiversity reduction, over fishing, ये जो चीज़ें हैं आप कह सकते हो ये क्या है, ये एक तरीके से जो स्प्रेड है जूनोटिक डिजीजेस का, green house gas emission, biodiversity reduction, over fishing, ये सब जो कई चैलेंजेस आपके राइज हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं, because we are not able to manage the global common, है ना। जैसे मान लो स्पेस है, जैसे पानी है, समुद्र है, ये ग्लोबल कॉमन्स आपके हो गए, हवाएं हैं, हवा है, ये ग्लोबल कॉमन हो गया। तो अगर आप इन स्पेस को सही से नहीं मैनेज करोगे तो एक जगह प्रॉब्लम होगी तो सब जगह होगी, तो ये एक आपको याद रखना है। अब यहाँ पे एक ये बायोलॉजिस्ट हैं गैरेट हार्डिन, इन्होंने the notion of tragedy of common, अब देखो इस टाइप के टर्म क्योंकि एनवायरनमेंट में पूछे जा सकते हैं, ट्रेजेडी ऑफ कॉमन शब्द किसने, ये गैरेट हार्डिन ने दिया था। और इसमें कहा गया था कि communities can not manage their shared resources and require government intervention to regulate resources. तो यहाँ पे ट्रेजेडी ऑफ द कॉमन का मतलब भी इन्होंने कहा कि देखो ये जो ग्लोबल कॉमन है इनको लोग नहीं मैनेज कर सकते, वहाँ पे गवर्नमेंट इंटरवेंशन की ज़रूरत है। तो 1968 में इस कंसेप्ट को दिया था गैरेट हार्डिन ने, तो आपको याद रखना है इस इस चीज़ को भी, क्योंकि साथ में ही आपका होता है आई एफ एस का पेपर भी होता है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का भी पेपर होता है, तो इसलिए थोड़ा सा ये ऐसे प्रश्न आपके लिए फ्रेम भी हो सकते हैं। 1990 में एलिनोर ऑस्ट्रम ने, इसने अपना प्रीलिम साथ में ही होता है ना, आप आई थिंक आप सभी को पता होगा, आई एफ एस का जो कट ऑफ है हायर जाता है, पंद्रह नंबर सोलह नंबर हायर जाता है ias के कट ऑफ से, मतलब अगर 98 ias का जाएगा तो उसका 115 16 जाता है, क्योंकि बहुत ही कम लोगों को देने का मौका मिलता है आई एफ एस मेन मेंस, ठीक है। तो इसलिए एनवायरनमेंट से रिलेटेड प्रश्न होते हैं। तो इसी तरीके से एलिनोर ऑस्ट्रम ने इसने किस तरीके से ग्लोबल कॉमन को गवर्न करे, और उसमें भी कहा गया था communities can govern on their own their shared resources often better than impose. तो इन एक का कहना था कि नहीं कर पाएंगे, एक तरह एक का कहना था कि कर पाएंगे। तो एलिनोर ऑस्ट्रम जो है वो आप एक नाम याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपका है जो थर्टीन्थ अमेंडमेंट है। थर्टीन्थ अमेंडमेंट रिलेटेड है श्रीलंका से, और ये आपका 1987 में जो इंडिया श्रीलंका अकॉर्ड साइन किया गया था इंडियन प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट उनके जो श्रीलंका के थे उनके बीच में। और फिर इसमें यह था कि जो तमिल डोमिनेटेड एरियाज़ हैं उनको ज़्यादा ऑटोनॉमी प्रोवाइड की जाए, इस कंटेक्स्ट में था, ठीक है। उसके बाद UN and retreat from multilateralism. Multilateralism is जहाँ पे थ्री गवर्नमेंट्स पार्टिसिपेट, क्योंकि दो होंगे तो बायलैटरल हो जाएगा, बायलैटरल से ज़्यादा तीन और उससे ज़्यादा मल्टीलैटरलिज्म आपका हो जाएगा। तो मल्टीलैटरलिज्म की बात किया जाए, जैसे यूनाइटेड नेशन है, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स जो है वो मल्टीलैटरल, जब दो कंट्रीज आ जाएंगी तो वो बायलैटरल। तो अगर मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन सही से काम नहीं करेंगे तो वो बायलैटरल इंस्टीट्यूशंस को प्रमोट कर रहे हैं। और कई कंट्रीज जिन्होंने विड्रॉ किया है, जैसे मान लो यूएस ने विड्रॉ कर लिया, कहीं से भी कोई बड़ी बड़ी कंट्रीज अगर विड्रॉ कर लेंगे तो दूसरी कंट्री को अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। अब यूएस ने, जैसे डोनाल्ड ट्रंप थे जो, तो वो हर जगह से विड्रॉ करते जा रहे, तो उसने स्पेस प्रोवाइड कर दिया चाइना को, और चाइना वहाँ एंटर करके अपना डोमिनेंस बना लिया उसने। तो ये जो स्ट्रेटजी है, ये स्ट्रेटजी जो डोनाल्ड ट्रंप की थी वो कन्फ्रंटेशन तो थी, लेकिन वो जो कन्फ्रंटेशन थी उसने इक्वल आने का मौका दे दिया चाइना को हर जगह पे। तो ये एक ये भी एक पॉइंट है। नेक्स्ट देखते हैं आरबीआई के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो याद रखना, प्रियम्बल इन आरबीआई एक्ट की बात किया जाए तो ये फाइनेंस एक्ट 2016, तो इसमें खास तौर से साफ साफ ये हाईलाइट किया जाता है कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है, जो मॉनेटरी पॉलिसी का जो शॉर्ट टर्म मनी है उसके रेगुलेशन का काम आपका मॉनेटरी पॉलिसी का रहता है। कैपिटल मार्केट की बात किया जाए तो सेबी देखती है। तो ये मॉनेटरी पॉलिसी है आपका आपका प्राइस स्टेबिलिटी इसका मेन एम है। साथ में ऑब्जेक्टिव ऑफ ग्रोथ को भी ध्यान में रखना है, ये टर्म याद रखना, that is we call it as inflation targeting. Inflation targeting मतलब जो ग्रोथ है उस ग्रोथ को के लिए आप मनी और सब प्रोवाइड तो कर रहे हो, लेकिन ये ध्यान में रखना कि इतना इन्फ्लेशन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये जो अप्रोच है इन्फ्लेशन टारगेटिंग हम कहते हैं। तो आपका मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होगी जिसमें सिक्स मेंबर्स होंगे, और इसमें आपका है ना ये कॉन्स्टिट्यूट, यहाँ पे देखो MPC is a six member committee constituted by the central government. अब यहाँ पे मान लो ये लिख दिया जाए MPC is a six member committee constituted by RBI, तो वो स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. तो ये सेक्शन के तहत है आरबीआई एक्ट 19 जो अमेंडमेंट हुआ है उसके तहत है 1934 का। और दूसरा आपको याद रखना है कि यहाँ पे आ, कई सारी जैसे इन्फ्लेशन टारगेट कितना होना चाहिए हर पाँच साल के अंदर आपका आ, जो अभी जैसे four percent plus minus two percent जो पहले था वही फर्दर एक्सटेंड कर दिया गया है। तो ये सब चीज़ें, और मॉनेटरी पॉलिसी में repo rate, reverse repo rate, bank rate, ये सब आपका डिसाइड किया जाता है।
ये ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है आर्मे आर्मेनिया और अजरबैजान की जो क्लैश है वो आप याद रखो, नागोर्नो काराबाख, ये रीजन याद रखना है जहाँ पे आपस में लड़ रही थी। अजरबैजान है, पहली चीज़ तो कैस्पियन सी याद रखो, आर्मेन अजरबैजान कैस्पियन सी के लेफ्ट साइड में, तो वेस्टर्न साइड में अजरबैजान है, और फर्दर आपका ये आर्मेनिया, आर्मेनिया की इधर ब्लैक सी है, तो ये जॉर्जिया है, ये रशिया है, या टर्की है। तो इधर जो है अगर आप देखो ब्लैक सी के ब्लैक सी के ईस्टर्न साइड में आपका आर्मेनिया है, कैस्पियन सी के वेस्टर्न साइड में है अजरबैजान है, आर्मेनिया, इनके बीच में लड़ाई चल रही थी इस रीजन के लिए जिसका नाम है नागोर्नो काराबाख। तो बस ये याद रखना प्रीलिम्स कंटेक्स्ट के लिए बस इंपॉर्टेंट हो जाता है, नागोर्नो काराबाख रीजन, ठीक है, नागोर्नो काराबाख रीजन, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर है नेक्स्ट है invisible killer threaten country sandalwood. अब यहाँ पे एक डिजीज़ है जिसका नाम है सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़, एसएसडी जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो इंडिया सैंडलवुड ट्री की अगर बात की, सैंडलवुड चंदन का पेड़ जिसे हम कहते हैं, ठीक है, तो उसको थ्रेट फेस करना पड़ रहा है इस डिजीज़ की वजह से, एसएसडी शॉर्ट में कहा जाता है इसको। आ, तो ये कर्नाटक और केरला में ये डिजीज़ तेज़ी से स्प्रेड आपका हुआ आ, हुआ है। कई सारी जो स्पीसीज़ हैं सैंडलवुड की वो आपकी अफेक्ट हुई हैं because of this disease called as SSD. और इसका अभी क्योर भी कोई नहीं है, ये भी एक है, एक ऑप्शन रहता है कि पूरे पेड़ को काटो आप। uh, और ये जो डिजीज़ है फाइटोप्लाज्मा, एक बैक्टीरियल जो पैरासाइट है आ, उसकी वजह से आपका होता है, ठीक है। इंसेक्ट, जो इंसेक्ट है वो इंसेक्ट इसको कैरी करता है और वो फिर प्लांट को अफेक्ट करता है। तो देखो यहाँ पे आपके आपके लिए सिर्फ एक प्रश्न जो बन सकता है वो क्या है, ये जो एसएसडी डिजीज़ है स्टेट्स में, किन स्टेट्स में है, पहला पॉइंट है। दूसरा ये पॉइंट भी आपके लिए बन सकता है कि जैसे आ, आ, किसकी वजह से या स्टेटमेंट बेस्ड कोई प्रश्न आ जाए तो आपको याद रखना है, क्योंकि ये बहुत बड़ी न्यूज़ थी, मतलब अभी हम आपको याद नहीं होगी लेकिन ये बहुत बड़ी न्यूज़ थी क्योंकि सैंडलवुड पूरे कटाई कर दी गई उसकी वजह से। तो मतलब आप खुद सोचो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और ये सब आपस में तो ये बहुत डिस्कशन कर रहे हैं। तो ये डिजीज़ एसएसडी की है, ये सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़, ये फाइटोप्लाज्मा के द्वारा होता है, बैक्टीरियल पैरासाइट है जो कि इंसेक्ट के इंसेक्ट्स में ये बैक्टीरियल पैरासाइट प्रेजेंट होता है और फिर ये इस इंसेक्ट वेक्टर से ट्रीज़ में ट्रांसफ़र हो जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। आ, तो ये काफ़ी सारे ट्रीज़ इसकी वजह से अफेक्ट हुए हैं, काटे गए हैं, ये आपको ध्यान। तो ये पहली बार कोडागू 1899 में इसको रिपोर्ट किया गया था। और सैंडलवुड प्रोडक्शन के लिए इंडिया कंट्री की अगर बात की जाए तो एसएसडी डिजीज़ एक बहुत बड़ा फैक्टर आपका बन जाता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और ठीक है, तो एक एक दो टॉपिक और कर लेते हैं। इम्यून सिस्टम वीकनेस की अगर बात यहाँ पे किया जाए तो यहाँ पे एक टर्म यूज़ होता है ऑटो एंटीबॉडीज़, बस आप याद रखो ऑटो एंटीबॉडीज़, ये शब्द याद रखो। ऑटो एंटीबॉडीज़ का मतलब क्या होता है? ऑटो एंटीबॉडीज़ का मतलब होता है जब आपकी खुद की जो एंटीबॉडीज़ हैं वो आपके आ, मतलब खुद के इम्यून सिस्टम को अटैक करें, तो ठीक है, तो ऑटो एंटीबॉडीज़ आपकी होती हैं। ये सेशन जो आपके ये चल रहा है हिंदू का, ये आपका मंडे टू फ्राइडे रहेगा, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे प्रीलिम्स तक रहेगा आपका।
एम यही है कि हिंदू के टॉपिक्स को जितने से ज़्यादा से ज़्यादा कवर किया जाएगा। अभी हंड्रेड प्लस के ऊपर हम लोग कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। एक ये याद रखो, कॉमेट सिक्स, ये सिक्स नाइन सिक्सटी सेवन पी, ये जो नाम लिखा है इतना बड़ा सा, ये क्या है? ये कॉमेट है, ठीक है, ये आपका कॉमेट है। अब इसमें कहा गया है, इसमें भी अल्ट्रावायलेट अरोराज होते हैं। अल्ट्रावायलेट मतलब अरोराज अगर आपने पढ़ा होगा तो नदर्न लाइट सदर्न लाइट भी कहा जाता है। जैसे ये सूरज है, ये पृथ्वी है, इनसे क्या है कि ये सोलर फ्लेयर्स रिलीज़ होती हैं। ये चार्ज जो आयन पार्टिकल्स हैं वो आपके रिलीज़ होते हैं, we call them as solar flares. ये जो सोलर फ्लेयर्स आती हैं और ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड, ये आते हैं पार्टिकल्स होते हैं, चार्ज पार्टिकल्स, ये हिट करते हैं। इससे हिट करने की वजह से यहाँ पे क्या है, जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वजह से कुछ एंटर कर जाती हैं, होल्स बनते हैं उसमें कुछ एंटर कर जाती हैं, तो एक लाइट सी प्रोड्यूस होती है नदर्न और सदर्न रीजन में, नॉर्थ पोल और साउथ पोल में, तो उसको नदर्न लाइट सदर्न लाइट कहा जाता है। तो ये जो है ये कॉमेट में भी देखने को मिला, ये अरोरास, ठीक है। ये अगर पूछिए क्या है तो ये कॉमेट है, और अरोरास मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया क्या होता है। आ, उसके बाद देखो एक टर्म यूज़ होता है ह्यूमन चैलेंज ट्रायल। तो इसमें क्या है, एक प्लेसेबो ग्रुप होता है, एक वैक्सीन ग्रुप। प्लेसेबो मतलब कोई दवा है, मान लो कोई वैक्सीन है, उसी की तरह दूसरी दूसरी दवा, बट फेक होती है। मतलब फेक का मतलब ये होता है असल में उसमें कुछ नहीं होता है, वो बस देखने के लिए कि देखो ये दवा दी इसको और दूसरे जो वॉलंटियर्स हैं उनको भी वैसी ही दे दी, बट असल में उसमें कुछ होता नहीं है, क्योंकि अगर उनको पहले से ही पता होगा कि ये दवा आ, मतलब ये दवा नहीं है, तो फिर वो उनको रहेगा कि हम पर तो कोई असर होगा या हम पर ज़्यादा असर हो जाएगा, ऐसा कुछ। तो वो एक फेक डिजीज़, फेक दवा होती है, है ना, प्लेसेबो एक्सपेरिमेंटेशन के लिए किया जाता है। तो ये आप प्लेसेबो याद रखो। ह्यूमन ट्रायल की बात, वैक्सीन के लिए ह्यूमन चैलेंज ट्रायल की आपका किया भी जाता है, जिसमें कंसेंट लिया जाता है, वॉलंटियर्स होते हैं, उन्हें सर्टेन पेमेंट होता है, और फिर वैक्सीन ग्रुप और प्लेसेबो ग्रुप उसमें पार्टिसिपेट, मतलब दो में डिवाइड करके कि जिनमें वैक्सीन का असर हो रहा है, किसमें नहीं हो रहा है। तो इसमें कहा गया कि एथिकल डायमेंशन को भी हमें ध्यान में रखना है। क्लाउड कंप्यूटिंग, अब देखो एक ये बस याद रखना, अगर कई बार क्या है एप्लीकेशन बेस्ड प्रश्न बहुत आते हैं, तो आपको ये याद रखना है कि जो क्लाउड कंप्यूटिंग है उसका फ्लड मैनेजमेंट में भी एप्लीकेशन होता है, ठीक है। तो फ्लड मैनेजमेंट में भी क्लाउड कंप्यूटिंग का बहुत अच्छा खासा आपका इम्पैक्ट होता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बस इसको याद रखना है। नेक्स्ट एक टर्म यूज़ होता है जिसे कहते हैं cryptic disease species. Cryptic species क्या है? ये टर्म यूज़ होता है to refer to the species that appear the same but show up difference when their DNA is examine. तो मान लो पूछा क्रिप्टिक स्पीसीज क्या होती है, न्यूज़ में था क्योंकि ये मेंढक को लेके एक न्यूज़ आई थी। तो क्रिप्ट क्रिप्टिक स्पीसीज क्या होता है, what basically is a cryptic species. Again I am stating जो टॉपिक्स मैंने आपको करा दिया, आई थिंक अब हंड्रेड एंड टेन के आसपास टॉपिक्स आपके हो गए और ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो इन टॉपिक्स का आप जाके कंपेयर कर सकते हो कहीं से भी। ये सब ऐसी चीज़ें जो हमने पूरे साल भर हिंदू में पढ़ी है। कोई भी अगर आप ईयरली कंपाइलेशन देखोगे तो ये थर्टी परसेंट भी ऐसे टॉपिक्स आपको कवर नहीं होंगे। अभी मैंने आपसे सिर्फ एक सौ दस, अभी सिर्फ इसमें जो टॉपिक्स मैंने आपसे कवर किया अराउंड थ्री मंथ्स के कवर किए हैं, अभी अभी और भी हमें कवर करना है, ठीक है। तो ये टॉपिक्स आप जब अगर आप देखोगे तो आ, ये चीज़ें कोई भी ईयरली कंपाइलेशन लोगे तो इन टर्म्स को और इन सबको कंपेयर नहीं किया, मतलब ये चीज़ें नहीं कवर की जाती। इसलिए क्या होता है, ये जो बच्चे 2022 की तैयारी कर रहे हैं, आप अगर एक पेपर फॉलो करो तो उसको सही से फॉलो करो। प्रीलिम्स की एक बुकलेट बना लो, जो प्रीलिम्स से रिलेटेड टॉपिक्स हैं उनको साथ में लिख लो, तो ये फ्यूचर में आपके लिए बहुत हेल्प करेगा ये सब चीज़ें। जैसे अब ये टर्म्स मैं आपसे डिस्कस करूँ, इसमें बहुत से प्रश्न आपको एग्जाम में मिल जाएंगे। अगर पूरा टॉपिक हमारा लगभग इसको असल में तो डेढ़ साल का करना चाहिए, डेढ़ साल के ऑलमोस्ट टॉपिक्स आपको हो जाएंगे, लगभग छः सात सौ टॉपिक्स हो जाएंगे, सिक्स हंड्रेड प्लस टॉपिक्स हो जाएंगे, सेवन हंड्रेड प्लस भी हो सकते हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाली चीज़ें आप लोग को। तो क्रिप्टिक स्पीसीज़ क्या होती हैं? क्रिप्टिक स्पीसीज़ आप याद रखो कि जैसे ऐसी स्पीसीज़ जो देखने में सेम लगती हैं बट उनका डीएनए वेरी करता है, है ना। ये इसको ऐसे स्पीसीज़ को क्रिप्टिक स्पीसीज़ कहा जाता है। देखने में सेम है, डीएनए में आप जब डीएनए उनका एग्जामिन करते हैं तो उसमें वेरिएशन आपका होता है। नेक्स्ट है, आ, दूसरा है कि आपका शिप यहाँ पे है, ये आपका है how the brain of mammal respond to changes in day length. तो इसके लिए जो भी डे लेंथ के लिए हम किस तरीके से रिस्पॉन्ड करते हैं वो निर्भर करता है जीन पर। उस जीन का नाम है B M A L two, B M A L two ये जीन है, उस पर निर्भर करता है, ठीक है। तो जीन जो है वो that is known as B M A L two, इस पर निर्भर करता है। इवन जो भी डे नाइट का है उसका पूरा आपका जीन पर निर्भर करता है। नेक्स्ट देखो, permanent court of arbitration P C A, ये टर्म आपका न्यूज़ में है। तो ये क्या है? तो ये जो है परमानेंट, एक तो पीसीए एक पीसीए एक आप ट्रेडिशनल सेंस में कोर्ट नहीं है। अब इसमें क्या होता है कि जैसे कई इंटरनेशनल एग्रीमेंट साइन होते हैं और मान लो कंट्री के बीच में और प्राइवेट के बीच सेक्टर, कोई प्राइवेट मतलब कोई कंपनी उसके बीच में या कंट्रीज़ कंट्रीज़ के बीच में कोई एग्रीमेंट साइन होता है, तो उसमें अगर कोई डिस्प्यूट है या ग्रीवेंसेस है तो वो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में सुना जा सकता है। तो उसमें जब केस आता है, दोनों एग्री करेंगे, केस आता है तो फिर जजेस अपॉइंट होते हैं। तो इसमें कोई परमानेंट जज आपका नहीं होता है, तो ये याद रखना है। ये इस्टेब्लिश किया गया था by treaty at the first Hague peace conference 1899 में, और जो भी ऑर्डर आता है इसमें ये बाइंडिंग होता है। इसका मतलब कोई भी अपील प्रोसेस यूएन ट्रिब्यूनल में नहीं। The order of PCA is binding on the countries and there is no appeal process in the UN tribunal. इसमें अपील आप यूएन उसमें नहीं कर सकते। तो यहाँ पे देखो, एक तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, एक इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और एक पीसीए याद रखना। पीसीए मैंने आपको बता दिया। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ये रोम स्टैट्यूट के तहत आपका रहता है, ठीक है, जैसे वार क्राइम और ये सब। और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है आईसीजे, ये प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन का, प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गन है ऑफ यूनाइटेड नेशन, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं, तो ये टॉपिक्स आपको ध्यान में रखना है।
लास्ट टॉपिक देख लेते हैं, Asian infrastructure investment bank AIIB, ये मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक है और यहाँ पे ओवरऑल जो सोशल इकोनॉमिक आउटकम है उसको इम्प्रूव करना, तो ये सब तो इसके फुल फॉर्म से ही आपको पता चल जाएगा। अब इसका हेडक्वार्टर याद रखो, कब बना था ये याद रखो, ठीक है। तो लगभग इतनी कंट्रीज इसका हिस्सा है, बियॉन्ड एशिया भी इसका हिस्सा है, कंट्रीज हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बीजिंग में इसका हेडक्वार्टर है और इसका स्टैब्लिशमेंट 2016 के अंदर हुआ था। कई सारे एरियाज़ में आ, है ना, सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ एशिया के अंदर, बियॉन्ड एशिया भी आपका कंट्रीज़ भी हिस्सा है और ये मतलब इन्वेस्ट भी करता है। तो यहाँ पे क्या है कि investing in sustainable infrastructure, other productive sectors in Asia and beyond, better लोगों को कनेक्ट करना, सर्विस एंड मार्केट, ये सब चीज़ें बहुत सारे लोगों के मतलब लाइफ को पॉजिटिवली आपका इम्पैक्ट करना, ठीक है। तो ये सारे आज के टॉपिक्स, आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि लाइक करें, शेयर करें। कल मिलते हैं, ठीक है। ये मंडे टू फ्राइडे आपका चलेगा पूरा क्लास, ठीक है। इस पूरे फ्राइडे के फ्राइडे तक, जैसे आई थिंक हम लोगों ने फिफ्टीन प्लस टॉपिक्स तो कर लिए होंगे, अगर आप छोटे छोटे टॉपिक्स सबको का कंपेयर करो ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मंडे टू फ्राइडे तक में हमारे two hundred thirty plus topics आपके हो जाएंगे इन दिनों के बीच में। Two thirty plus topics already हमारे हो जाएंगे। मतलब ये दसवीं क्लास है, कल ग्यारहवीं क्लास होगी, फिर बारहवीं तेरहवीं ऐसी चलती रहेगी फ्राइडे तक। जरूरत पड़ेगी I will take class on Saturday also. Idea is to cross around four hundred plus topics, four hundred से फाइव हंड्रेड टॉपिक्स आपके कवर हो जाएं। और 2022 का जो बच्चे तैयारी कर रहे हो, थोड़ा आप लोग पहले से ऐसा रजिस्टर टाइप बना लोगे ना, एक चीज़ को अच्छे से करोगे वो बहुत मैटर करता है। अब यही छोटी छोटी चीज़ों से ही प्रश्न आता है और इसके बाहर क्या ही जाएगा, है ना। कोई चीज़ न्यूज़ में है, चाहे वो स्टैटिक पढ़ो चाहे वो करंट अफेयर पढ़ो, कुछ भी, तो ये जो थीम होती है करंट अफेयर थीम देता है आपको, ठीक है, और वहीं से फिर प्रश्न आपके लिए बन सकते हैं। अब जब उसमें प्रश्न थोड़ा बाउंसर जो आपको लगता है, असल में उसका सोर्स आपको पेपर में कहीं ना कहीं मिल जाता है। बट हर पेपर को आप पूरा तो मतलब अगर आपने पहले से रेगुलर फॉलो नहीं किया तो ऐसा भी आज से डेढ़ साल पहले पेपर में क्या आएगा वो तो नहीं कर सकते ना, इट्स नॉट पॉसिबल और प्रैक्टिकली भी पॉसिबल नहीं है। इसलिए जब भी आप कोई पेपर या सेशन फॉलो करते हैं तो वहाँ पे इस ऑलरेडी अगर आप कंटेंट मैनेजमेंट पे काम कर रहे हैं, ये टॉपिक मेंस के लिए है, ये इस सब्जेक्ट के लिए है और ये प्रीलिम्स के लिए है, तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। सो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, thank you.